Hello student, welcome to PVR study. कुछ किए बिना यूं ही जय जयकार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। ये लाइनें भले पुरानी हो जाएं लेकिन एक जज्बात, एक जुनून नया हो जाता है जब आप इनको गुनगुनाते हैं या बोलते हैं। बिल्कुल हम लोग भी कोशिश कर रहे हैं इस समय अध्यापक भर्ती परीक्षाओं में पूछे गए कुछ महत्व सोल्यूशन लेकर के हर रोज PVRstudy चैनल नंबर दो पर ये लाइव होती है के आठ बजे से। आप सभी जरूर जुड़ें। जितने बच्चे ज़्यादा लाइव जुड़ेंगे उतना ज़्यादा अंदर से एक मोटिवेशन मिलता है और बेहतरीन क्लास होगी। बिल्कुल जैसे आप आ, टेट सी टेट में आप देखते आए हैं, जो भी PVRstudy के स्टूडेंट हैं, स्पेशल रूप से मैथ के लिए हम पूरी गारंटी लेते हैं, आप पूर्णांक पाएंगे। सिर्फ मैथमेटिक्स, बाकी हम और विषय की गारंटी नहीं लेते। और सब्जेक्ट आप घर पे पढ़िए, हमारी कोशिश है कि अध्यापक हम लाएंगे और विषय के लिए, लेकिन अभी सिर्फ मैथ के लिए। आप कुछ दिन डेमो देखिए, आपको यकीन हो जाएगा कि जीरो से हाई लेवल तक मैथमेटिक्स हम आपको कैसे सिखाते हैं। बिल्कुल हाई लेवल तक भी अब होने लगी है। आप लोग पहले कहते थे कि भाई जीरो लेवल हरदम होती, हाई लेवल नहीं होती। उसका रीज़न क्या है कि ज़्यादा बच्चे जो हैं जीरो लेवल बेसिक वाले होते हैं। जी बहादुर सिंह आप जुड़े हैं, मैं देख पा रहा हूँ। अंकिता सिंह जुड़ गई हैं, पंकज, आ, मंजू केसरवानी, और कौन जुड़े हैं अभी, अमित कुमार जुड़ गए हैं, आ, गगन जी भी जुड़ गए हैं भाई, और प्रियंका, अभिषेक, ध्रुव, अनंत, संध्या सिंह, विनीता यादव, और कौन है भाई, विनीता केसरवानी जी। बिल्कुल बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। आज आपका टेन नंबर डे है, आज दसवां दिन है ये लाइव का, बहुत ही शानदार होने वाला है ये। आप यूपी टेट और सी टेट और जो भी आपकी टेट परीक्षाएं होती हैं, चाहे कि वो जे टेट हो या फिर एच टेट हो, कोई भी राज्य का टेट हो, चूँकि ये जो एग्ज़ाम का लेवल है लगभग एक ही जैसे रहता है। ठीक है, चलो फिर हम क्वेश्चन पे चलते हैं। बहुत से छात्र लगभग आ गए हैं। क्वेश्चन नंबर पहला लिखिए आप, पहला नंबर क्वेश्चन लिखिए। पहला नंबर क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल सा है, कह रहा कि निम्नलिखित में से कौन बड़ा है, निम्नलिखित में से कौन बड़ा है। अब आप लोग बताओगे कौन बड़ा है, पहले आप हल करोगे तब बता पाओगे ना। देखो समझने की कोशिश करो, इसमें ऑप्शन जरूरी है, बिना ऑप्शन के आप बड़ा छोटा नहीं ढूंढ पाओगे। तो भाई साहब पहला ऑप्शन है आ, तीन का घाते दो, आ, आप लिखो ऑप्शन लिखो। हाँ पहले तीन का घाते दो, ये पहला ऐसे है, तीन की घाते दो वाला बाद में है, दूसरा ऑप्शन है ये दो इंटू दो इंटू दो। बहुत ही ध्यान से समझिए, कोशिश करिए। थ्री का स्क्वायर है, फिर उसके ऊपर स्क्वायर है। देखो कैसे समझने की आप कोशिश करो। थ्री का स्क्वायर, फिर इसके ऊपर स्क्वायर, और फिर फाइनल में कोष्ठक बंद स्क्वायर, और डी नंबर है थ्री का पावर, ये देखो दो, फिर दो और फिर दो, इस तरह से दिया है। ये क्वेश्चन दिया आपकी बुक में, जो कि आपके आगामी जो परीक्षाएं उनके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। कह रहा कि इनमें से कौन बड़ा है। देखो ये सिर्फ चंद सेकंड का कमाल है, आप बड़े प्यार से जान जाओगे कौन बड़ा है। चलो भाई देखो पंकज का उत्तर भी आ गया, और कोई मनोज और अंतिमा, बहुत अच्छे, वेरी गुड। चलिए देखिए इसमें क्वेश्चन नंबर, अगर आपके पास बुकें हैं कोई भी, तो आप उसमें देखोगे क्वेश्चन नंबर नाइन है ये, ठीक है। लेकिन आप कहोगे कि हमारे पास तो बुक ही नहीं है। देखो ये नंबर तो क्लियर है जितना भी है, इसमें तो कोई कंफ्यूजन नहीं है, लेकिन भाई साहब इसमें कंफ्यूजन है। इसका मतलब ये है कि घातों को गुणा करोगे तो तीन का घात आठ होगा, तीन की घात आठ का आप गुणा करोगे, आपको पता है तीन त्रिक का नौ, त्रिक सत्ताईस, तीन इक्यासी, तीन सात सौ उनतीस। ऐसे जब आप आठ बार गुणा करोगे तो लगभग पैंसठ इकसठ आएगा। करके देखो मुझे बताओ, पैंसठ इकसठ आता है कुछ और आएगा? जल्दी करो, पैंसठ इकसठ आएगा ना, आएगा ना भाई साहब? ये आएगा पैंसठ इकसठ। और इसका क्या होगा, तीन त्रिक का नौ का घात दो, ये ऐसे बनेगा बाबू। देखो ये तीन त्रिक का नौ हो जाएगा, नौ का घात ये बाहर दो है, और फिर ये खोपड़ी पे बाहर भी इसके दो है, ऐसा है। समझने की कोशिश करो। ये फाइनल में एट्टी वन हो जाएगा भाई, नौ नौ इक्यासी, इसकी घात दो। आप एट्टी वन का स्क्वायर करोगे तो फिर से ये पैंसठ इकसठ आएगा, ठीक है। करके देख लो भाई, कैलकुलेशन नहीं बताऊंगा, जीरो लेवल नहीं है ये, ठीक है। अगला करोगे बच्चा, अगला वाले में भी ऑप्शन है। अगला ये सबसे लंबा जाएगा। सबसे लंबा कैसे जाएगा पता है? क्योंकि इसका सिस्टम थोड़ा सा अलग है। इसके घात के ऊपर घाते हैं तो लास्ट में फाइनल में ये घात सोलह बन जाएगी। कितना बन जाएगी? सोलह घात बन जाएगी। आप देखोगे ये तीन का घात दो और इसकी घात ये दो दूना चार, ऊपर गुणा हो जाएगा, और ये फिर कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा ना भाई। सोलह क्यों हो जाएगा? इसकी घात देखो कितना है, चार है ना ऊपर, तो ये सोलह हो जाएगा। तीन का घात सोलह बहुत लंबा उत्तर हो जाएगा। फिर आपका जा करके लिखो, जल्दी आगे लिखो फटाफट। इधर दिख रहा है कि नहीं? मैं यहाँ खड़ा हो जाता हूँ तो आपको नहीं दिखता ना, नहीं दिखता ना। चलो जल्दी करो, तीन की घात ये सोलह। इसमें कोई कंफ्यूजन है तो निसंकोच बता दो जल्दी से, फटाफट बताओ जल्दी से। चलो देखो एक बात ये है, बड़ा ही तो हमें निकालना था, अब इसको सोल्यूशन करने की हमें कोई ज़रूरत नहीं है। हमें पता है कि तीन की घात जो सोलह है ये इससे भी बड़ा हो जाएगा, इससे भी हो जाएगा और इससे भी हो जाएगा। यानी हम कह सकते हैं डी नंबर ऑप्शन राइट है, तीन की घात सोलह सबसे बड़ा है। ये लाखों में आएगा, आएगा कि नहीं? जब आठ ही घात है तो ये पैंसठ इकसठ आ रहा है, जब सोलह घात हो जाएगी तो इसका कई गुना ज़्यादा आएगा वो। नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जो भी बच्चे जुड़े हैं फटाफट जल्दी करें, देर ना करें। समझ में आ रहा ना? कोई भी कंफ्यूजन है निसंकोच आप कमेंट करिए और हमें बताइए। आपको हम देते हैं पूरे हाँ दस सेकेंड, पूरे दस सेकेंड मैं भी कोशिश कर रहा हूँ वीडियो प्ले करने का। बहुत से छात्र इस क्लास को PVRstudy ऐप में देख रहे हैं, तो बच्चे जो भी भाई PVRstudy ऐप में देख रहे हैं वो इसका नोट्स ज़रूर बनाएं, क्योंकि ऐप में आपको बिल्कुल ढंग से क्लास मिलती है, अच्छी तरह से मिलती है। तो आप इसका नोट्स ज़रूर बनाइए, नोट्स बनाओगे तो ज़्यादा बेहतर तरीके से पाओगे। ठीक है, चलिए सभी नोट कर लिए। भाई मनीष जी क्या दिक्कत हो रही है आपको? मिस्टर मनीष क्या समस्या हो रही है आपको बताइए। मिटाएं, अगले सवाल पे चलें। चलो ठीक है, मैं देखने की कोशिश कर रहा हूँ कि कैसे दिख रहा है इधर साइड में, कोई इशू तो नहीं हो रहा किसी को? नो प्रॉब्लम, एकदम मस्त दिख रहा है, आ, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ओके चलो एकदम मस्त दिख रहा है। अगले सवाल नंबर की ओर हम लोग आगे बढ़ते हैं। भाई पंकज क्या दिक्कत हो रही है आपको? देखो आपका इंटरनेट सही नहीं है, हाँ, इस वजह से आपको ऐसा कुछ हो रहा है, बाकी ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। अगले क्वेश्चन नंबर की ओर हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत ही सिंपल सा होगा। देखो जो भी बच्चे क्लास में टाइम से जुड़ते हैं वो अच्छा सीखते हैं, और जो बाद में जुड़ते हैं अगर बीच में कुछ छूट जाता है तो उनको काफ़ी कंफ्यूजन होता है और फिर वो बड़े टेंशन में आ जाते हैं, है ना ये। चलो तो क्या करोगे अब, अगला क्वेश्चन नोट करो फटाफट। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित भिन्नों में से कौन बड़ी है? निम्नलिखित भिन्नों में से कौन बड़ी है? आठ बटा तेरह और ये है बत्तीस बटा सत्तानवे और ये है सोलह बटा सत्तावन और ये है दो बटा सात। उपर्युक्त भिन्नों को परिणाम के क्रम में व्यवस्थित करने पर हमें क्या मिलेगा?
बताइए, जवाब दीजिए। फिर ऐसे कह सकते हैं का आरोही क्रम, आरोही क्रम होगा। इनका आरोही क्रम क्या होगा, असेंडिंग ऑर्डर क्या होगा? ऑप्शन लिखो बच्चा जल्दी से। पहला है आठ बटा तेरह, बत्तीस बटा सत्तानवे, सोलह बटा सत्तावन और दो बटा सात। दूसरा ऑप्शन है बत्तीस बटा सत्तानवे और सोलह बटा सत्तावन। देखो ये लाइव क्लास इस तरह से आज आपको मिल रही है जिसमें आपका टाइम काफ़ी लॉस हो रहा होगा। मैं क्वेश्चन लिखता हूँ, इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। आज के बाद मैं आपको रिकॉर्डेड क्लास अगर उपलब्ध कराऊँ तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि क्वेश्चन लिखने में भाई आपका टाइम वेस्ट होता है। ये आप लोगों को अनुभव होता है कि नहीं? मैं क्वेश्चन जब उतारता हूँ तो आप लोगों को लगता होगा कि इसमें टाइम जाता है ना। एक ऑप्शन यहाँ लिख लो डी नंबर। देखो अगर हम आपको ढंग से अच्छी तरह से वीडियो उपलब्ध कराएं तो आप लोग उसे देख लीजिए, कोई कन्फ्यूजन आपको नहीं होगी। ये क्वेश्चन लिखना मुझे बड़ा गंदा लगता है, लेकिन लिखना पड़ता, मजबूरी है। ठीक है, ये आपके सवाल है। कह रहा है इनमें कौन सबसे बड़ा है, इनका आरोही क्रम बताइए। सबसे पहले हमें जो भी नंबर दिए गए इनकी एक्चुअल वैल्यू पता होना चाहिए, मतलब हमें ये मालूम होना चाहिए आखिर वास्तव में इनका मान कितना है। तो हम इन सब का मान अलग-अलग निकाल लेते हैं। आठ बटा तेरह और ये बत्तीस बटा सत्तानवे, यहाँ से हम ये गेस करेंगे कि कौन कितना बड़ा है, किसमें कितना दम है। ये तीन यहाँ निकालेंगे, चौथा दो बटा सात यहाँ निकालेंगे। आपको पता है दो बटा सात का मतलब होता बच्चा, जब इसमें दो में भाग करोगे अगर सात से, तो सबसे पहले पॉइंट जाएगा, फिर सात एक कम सात जाएगा, फिर कितना आएगा छः बचेगा, साठ हो जाएगा। तो सात में कितने, सात अठे सात पचे पैंतीस, सात छंग बयालीस, सात सत्ता उनचास, सात अठे छप्पन, आठ, मतलब ये जीरो पॉइंट वन एट के लगभग आएगा। आप भाग करके देख लो, यही आएगा ना? क्यों यही आएगा कि नहीं? नहीं यार, सात दूना चौदह, दो बार जाएगा ना, कम से कम दो बार जाएगा, तो ये टू पॉइंट लगभग आएगा, मतलब अट्ठाईस पैसा के लगभग आएगा। ठीक है, इसी तरह आप इसको भाग कर लो। अरे यार लोग करके दिखा दूं बगल में, ऐसे इसको जाने दो, इधर साइड देखो, ये ठीक है, देखो इसको भाग कर लो ऐसे चुपके से, एक ही मिनट में आ जाएगा। मतलब ये जल्दी से जल्दी कर लो, इसका मैं ट्रिक भी बता दूंगा आगे। आप इसमें पहले ऊपर पॉइंट बढ़ाओगे, जीरो उतारोगे, तेरह पचे पैंसठ, तेरह छंग अठहत्तर ना, तेरह सत्ते इक्यानवे ज़्यादा हो जाएगा, तेरह छंग अठहत्तर, छतरी का अठारह, छः कम छः एक सात, घटाने पे दो आ गया बच्चा, जीरो ये बीस बन गया। अब आपको पता है, क्या पता है, भाई एक बार दशमलव बढ़ाया था मैंने, जीरो उतार लिया। अब तेरह कम तेरह, ये फिर सात आ गया, मतलब सिक्स वन लगभग आएगा समथिंग ना। तो आप इसे कह सकते हो आ, कितना आएगा, पॉइंट सिक्स वन लगभग आएगा समथिंग में। कहाँ गया मिटाने वाला यार, चलो जल्दी करो फटाफट, कर लिए सभी। आठ बटा तेरह था भी इसमें कहीं, कितने नंबर दिए हैं? चार, ठीक है, गुड। चलो मतलब ये लगभग इकसठ पैसा के बराबर आ रहा है। कितना आ रहा है? लगभग इकसठ पैसा के बराबर आ रहा है, जीरो पॉइंट सिक्स वन। इसी तरह आप बत्तीस सत्तानवे वाला भाग दे लो, और बत्तीस सत्तानवे वाला जल्दी से भाग करो फटाफट, आप सभी कर लो बच्चे। तो थ्री टू लगभग आएगा, आएगा ना, ये लगभग बत्तीस के बराबर आएगा, जीरो पॉइंट थ्री टू आएगा। आप अगला वाला विभाग करोगे तो वो भी क्या आएगा, टू एट के लगभग आएगा समथिंग। कितना आएगा? टू एट के समथिंग आएगा, जीरो पॉइंट टू एट। यहाँ पे आपको पता है कि ये, ये दोनों बराबर हो जा रहा है। क्या हो रहा है? ये दोनों बराबर हो जा रहा है, इसका वैल्यू इसका बराबर हो जा रहा है। तो इसको हम एक अंक और बढ़ा लेते हैं, दो अंक में हमने इसको लिया, तीन अंक में कर लेते हैं। तो अगर आप इसको तीन अंक में करोगे तो आपको पता है कि जब हम इसे भाग करते हैं सात से, तो दशमलव बढ़ा के जीरो उतारेंगे तो सात दूना चौदह, घटाने पे छः आया जीरो, सात अठे छप्पन, घटाने पे चार आता चालीस बनेगा, तो सात पचे पैंतीस, मतलब पाँच जाएगा, एक जाएगा ना, है ना भाई, एक और जाएगा, एक आगे जाएगा ना, तो मतलब ये तीन अंक में हो जाएगा ना। इसको भी चाहे तो तीन अंक में कर लो बच्चा, इसको तीन अंक में करोगे तो ये जीरो आएगा। अब देखो अंतर समझ में आ गया, ये टू एट फाइव है पॉइंट के बाद और ये जीरो है, यानी ये बड़ा ये छोटा है, है ना। आरोही क्रम का मतलब होता है पहले हम सबसे बड़ा लिखते हैं, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, फिर सबसे छोटा। यानी इसमें सबसे छोटा कौन है? अगर हम ढूंढने निकलें सबसे छोटा तो बच्चा ये सबसे छोटा है ना, ये कौन है? सबसे छोटा है। हाँ ठीक है, ये कौन है सबसे छोटा? ये ये सोलह बटा सत्तावन। लेकिन हमें क्या करना, आरोही क्रम में लिखना है। आरोही, आरोही में क्या करते हैं हम, चलो बताओ। एसेंडिंग ऑर्डर जिन्हें बोलते हो यार, क्या बोलते हो? एसेंडिंग ऑर्डर आप बोलते हो, जिसमें सबसे छोटा फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा फिर सबसे बड़ा। तो ये नंबर एक पे हो जाएगा, मैं पहले यहाँ नंबरिंग कर लेता हूँ फिर आगे लिखूंगा। ये नंबर दो पे हो जाएगा बच्चा, ये नंबर तीन पे हो जाएगा, इस हिसाब से ये नंबर चार पे हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये अस्सी मतलब zero point two eight zero है, अट्ठाईस पैसा के लगभग है, लेकिन लास्ट वाला डिजिट जीरो है। ये भी अट्ठाईस पैसा के लगभग है, लेकिन थोड़ा सा पॉइंट ज़्यादा है, है ना।
थोड़ा सा ज़्यादा है ना, चलो ठीक है। बहुत से छात्र कमेंट कर रहे हैं, मैं देख रहा हूँ, जैसे कि अर्चना, आरपी त्रिपाठी और विश्वजीत जी कमेंट कर रहे हैं, बहुत से बंदे हैं भाई, तो कोई बात नहीं। चलो ऑप्शन नंबर आपका कौन सा हो जाएगा इसमें से? ये हो जाएगा डी वाला, ऑप्शन नंबर डी राइट। ठीक है, समझ में आया ना? आ रहा ना समझ में? कोई डाउट किसी को नहीं ना? देखो भाई, अभी हमारे यहाँ इलेक्ट्रॉनिक बोर्ड नहीं लगा, जिस वजह से काफ़ी मुझे दिक्कतें होती हैं, आप लोगों को भी होती हैं हमारी वजह से, क्योंकि मैं क्वेश्चन लिखता हूँ फिर मिटाता हूँ, तो इसमें थोड़ा टाइम जाता है। लेकिन हमारी भरपूर कोशिश है कि PVRstudy के छात्र लगभग दो लाख हो चुके हैं, जल्दी ही डिजिटल बोर्ड और डिजिटल कैमरा आ जाएगा ढंग से, फिर ये मोबाइल का सिस्टम ख़त्म हो जाएगा, है ना। आप लोग ऐसे ही सपोर्ट करते रहें। नैतिक शिवहरी, काय को डंडा करो यार, टेस्ट होता बाबू संडे को, टेस्ट सिर्फ संडे को होता है, रविवार को टेस्ट होता है, ठीक है, हर दिन नहीं होता है। तो साथियों ये क्लास आपका हो गया। आ, एक क्वेश्चन अगला देखो, अगला नंबर क्वेश्चन लिखो, ध्यान दीजिए। अगला क्वेश्चन समझ में आ रहा कि नहीं पहले ये बताओ, सभी बच्चे कमेंट करके बताओ भाई। पंकज जी आ रहा समझ में ना? और कौन है? मोहित जैन, ठीक है। मैं नीचे यहाँ कमेंट देख रहा हूँ क्योंकि मैं वीडियो को खुद से भी देखता हूँ प्ले करके, विकास क्वालिटी का कोई इशू ना हो आपको, ये हमारी पूरी कोशिश होती है। चलिए अगला क्वेश्चन थोड़ा सा स्मॉलेस्ट एंड लार्जेस्ट पे डिपेंड है, छोटा और बड़ा नंबर पे डिपेंड है, है तो सिंपल सा। आ, लिखो क्वेश्चन नंबर थर्ड हो जाएगा आज का आपका, थर्ड या फोर जो भी है लिखो। कह रहा कि three into four minus x यदि three into four minus x is greater than or equal four x plus five ये है, तो तो क्या करना है? तो कह रहा है कि नीचे दिए गए ऑप्शन में से कौन सा करेक्ट होगा। चलो बताओ, x का मान एक से छोटा होगा या बराबर होगा? पहला ऑप्शन है x is equal one or greater than one, smaller than one, okay sorry, ठीक है, मतलब x का मान एक के बराबर या एक से छोटा होगा। अगला ऑप्शन है, कह रहा है x का मान छः के बराबर या फिर छः से छोटा होगा। अगला है x की वैल्यू वन के बराबर या वन से छोटी होगी, या फिर x की वैल्यू छः के बराबर या फिर छः से छोटी होगी। है ना बड़ा अजीब सा सवाल, ये आपके अध्यापक भर्ती परीक्षा में पूछा गया सवाल है। इसको देख करके आप लोगों को अजीब सा लग रहा होगा कि ये कैसा सवाल पूछ लिया जाता है ना, तो ये सवाल इस तरह से भी आपसे पूछ लिए जाते हैं। चलो अब क्या करोगे, जैसे आप अभी तक करते आए हो बस वैसे ही इसको करोगे, ठीक है। नैतिक जी ब्लॉक कर दें क्या तुमको यार, नहीं पढ़ना चाहते हो? हाँ चुपचाप पढ़ लो जो पढ़ा जा रहा है, नहीं पढ़ना जाओ चले जाओ, काहे परेशान हो, ठीक है बच्चा। अगर पढ़ना है तो पढ़ लो, नहीं पढ़ना जाओ तो कोई और काम देखो। चलो इसका अंदर में मल्टीपल करोगे, हम इसको सॉल्व करेंगे तभी समझ पाएंगे ना, बिना सॉल्व करे तो समझ नहीं पाएंगे। तो तीन का चार में गुणा करोगे भाई बारह हो जाएगा, माइनस ये तीन एक्स, ये चिन्ह ऐसे लगा दोगे जैसे भी लगा है, इसमें कोई परिवर्तन नहीं करना। ये फोर एक्स प्लस फाइव ऐसे ही रहेगा। ये चिन्ह देख के घबराना नहीं, ये मान लो बराबर लगा बस, ओनली इक्वल मान लो बस, ठीक है। तो ये हो जाएगा ट्वेल्व, उधर से इधर लाओगे फाइव माइनस में हो जाएगा, ये फोर एक्स इधर जाएगा, ये तो थ्री एक्स हो जाएगा बच्चा। फाइनल में अगर हम इसको चाहें पूरा लिखना तो ये सात और ये सात एक्स। क्यों भाई साहब क्या आएगा यार, ये क्या आएगा? अरे यार एक्स का मान निकालोगे इधर आके भाग हो जाएगा, तो वन ऐसे आएगा, यानी जो यक्स का वैल्यू है वो वन के बराबर या वन से बड़ा होगा। ब्रिजकांत मिश्रा जी बिल्कुल राइट, करेक्ट, करेक्ट है क्या? ना बच्चा गलत है भाई Brijkant ji, C number option right होगा। ये तो उल्टा है उसका यार। इसका मतलब ये है कि जो यक्स की वैल्यू है वो वन से बड़ी होगी या फिर वन के इक्वल होगी। संध्या सिंह जी बिल्कुल राइट, वेरी गुड। चलिए समझ में आया ना सभी को? किसी को कोई डाउट इसमें नहीं ना? कोई प्रकार की हैरानी परेशानी हुई नहीं हुई ना? चलिए तो ये क्वेश्चन आप लिख लो, नोट कर लो। मैं सामने से थोड़ा सा हट जाता हूँ, साइड हो जाता हूँ, आप लोग जल्दी करो। चलो जल्दी करो, फटाफट करो। हो गया ना? आ, अगले सवाल पे आगे बढ़ो। चलो अगला सवाल इसमें दिया है, बहुत ही अच्छा है, सुंदर सा है, शानदार सा है। क्या कह रहा है अगला? बहुत ही अच्छा सवाल है बाबू। आ, देखो क्या कहता है, अठारह नंबर है, लिखो। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखो आप सभी। देखो बच्चे, आप लोग की संख्या नहीं जुड़ती इसलिए मज़ा नहीं आती है, जान लो, ठीक है। लाइव इसलिए मैं नहीं पढ़ाता हूँ, बाकी कोई बात नहीं है, मैं लाइव पढ़ा दूँ, लेकिन आप लोग देखते हो, मुझे पता है इस क्लास को बाद में हज़ारों बच्चे देखते हैं, लेकिन वो लाइव टाइम पे नहीं आते, पता नहीं क्या मुसीबत है। और इसलिए अंदर से जो है ना मोटिवेशन नहीं मिलता है पढ़ाने का, उत्साह कम हो जाता है। लिखो, यदि under root three power five into nine का पावर टू, बहुत हाई फाई क्वेश्चन नहीं आता इसमें, किसमें? ये सीटेट यूपी टेट में बहुत हाई फाई क्वेश्चन नहीं आता है कि वो बैंक और उसके जो है बैंक पीओ के बराबर आएगा, खूब हाई फाई। ये बात याद रखना, छोटे छोटे ही टॉपिक के आते हैं, इसी में लोग अटक जाते हैं।
ये है क्वेश्चन, तब यन का मान बताओ, तब यन का मान क्या हो सकता है। चलो यन की वैल्यू क्या हो सकती है, इधर साइड में ऑप्शन लिखूंगा, वो क्वेश्चन है, ये पुराने का सोल्यूशन अभी मिटा दूंगा, टेंशन नहीं लेने का। यन का मान तीन हो सकता है बाबू, चार हो सकता है भाई साहब, या पाँच हो सकता है, या फिर इनमें से कोई नहीं। चलो देखो, सौरभ सिंह का उत्तर भी आ गया, बहुत अच्छे सौरभ जी। और कौन है, आकृति वर्मा, वेरी गुड। चलिए और कोई, आ, इधर कमेंट अच्छा दिखता है मुझे नीचे फ़ोन में, वो बड़ा दूर है यार, वहाँ से मज़ा नहीं आती। चलो और कोई एनीवन, फटाफट रेडीमेड हो जाओ भाई जल्दी जल्दी से। हाँ चलो चलो मैं इसको हल करता हूँ मिटा करके। बिल्कुल पूजा सोनी, बिल्कुल वेरी गुड, आपका भी करेक्ट है। देखिए बहुत से बच्चे इसका उत्तर दे दिए, और जो बच्चे नहीं कमेंट कर पा रहे हैं, कुछ बच्चों के कमेंट ही नहीं दिख रहे हैं, तो ये तो मुसीबत है उनकी, क्योंकि उनका कमेंट अप्रूव नहीं हो रहा है। देखो आपको पता है कि इसकी घात पाँच लगी ना। अच्छा मुझे एक बात बताओ, क्या आप जानते हो कि अंडर रूट तीन का मतलब है कि तीन की घात एक बटा दो? बोलो यस। आप जानते हो कि नहीं? Do you know under root three का जो मीन्स है, इसका मतलब है वन अपान टू है उसकी घात, ठीक है। तो भाई साहब इसको हम क्या लिख सकते हैं, अंडर रूट तीन का घात जो पाँच है, हम इसे लिख सकते हैं अंडर रूट तीन की घात पाँच को हटा करके ये ऐसे, बोलो लिख सकते हो ना, चूंकि अंडर रूट लगा हटाओगे तो एक बटा दो हो जाएगा, इक्वल नाइन के पावर टू, ठीक है। ये तीन के पावर एन इंटू, इसमें भी ऐसे ही कुछ खेला करोगे भाई प्रांजल जी, बिल्कुल वेरी गुड बच्चा, कोई दिक्कत नहीं है, सभी को घात के रूप में चेंज कर लो, ठीक है ना, सभी को घात के रूप में कर लो, सभी को अलग अलग पटक दो। इनको तीन जो है इसके साथ गुणा में है, ब्रिजकांत मिश्रा जी समझ में आ रहा है, इसके साथ जो थ्री है बाबू वो क्या है, मल्टीपल में है, तो इसको भी आप फैला सकते हो, एक्सप्लेन कर सकते हो। इधर देखो कैसे, इधर साइड देखो, हमने थ्री का पावर एन तो लिख लिया, इस थ्री का पावर वन कर सकते हैं। कौन सा थ्री, अरे ये जो इसके साथ था, इंटू ये जो अंडर रूट तीन है, इस पे से अंडर रूट हटा के एक बटा दो लिख सकते हो। मतलब हमें पूरी तरह से ओपन कर लेना है। एक बात याद रखना, एग्जाम में कोई ट्रिक याद नहीं रहती है, इसलिए पहले बेसिक समझ लो कॉन्सेप्ट कैसे होते हैं। अगर आप कैलकुलेशन फास्ट रखोगे तो ये एग्जाम में भी कर जाओगे।
इसको हल करोगे तीन का घाते ये हो जाएगा बच्चा पाँच बटा दो इंटू ये नौ का घाते दो इक्वल तीन की घाते एन। आपको पता है गुणा करने पे घातें जुड़ जाती हैं, तो हम एक लाइन और बढ़ा दे रहे हैं आपको समझाने के लिए, बाकी इसे तो फास्ट मोड में करोगे तो बहुत जल्दी हो जाएगा। ये आपका क्या हो जाएगा, देखो जो नौ है उसको तीन का घाते दो कर सकते हो बच्चा, कर सकते हो ना भाई। भाई जो एक लाइन में और बढ़ा दूं, देखो इसकी घात चार हो जाएगी फाइनल में, तीन की घात हो जाएगी कि नहीं भाई। नौ को आप तीन का घात दो करोगे, इसकी घात दो पहले से है, तो फाइनल में क्या हो जाएगा, इसकी घात चार हो जाएगी, तो पाँच बटा दो धन इसकी घात जो चार है जुड़ जाएगी। बोलो जुड़ जाएगी कि नहीं? क्यों जुड़ जाएगी? क्योंकि इसको तीन का घात दो करोगे, दो ये चार हो जाएगी, गुणा करने पे घातें जुड़ जाएंगी, आधार बराबर रहेगा, इधर साइड भी जुड़ जाएगा। ये बस हल कर लो, घातों की तुलना कर लो, एन का वैल्यू आ जाएगा। चलो जल्दी करो, जल्दी करो, फटाफट करो। लिखो घातों की तुलना करने पर क्या लिखोगे भाई साहब, घातों की तुलना करने पर, घातों की कंपेयर करने पर एन का वैल्यू मिल जाएगा आपको। चलो यहाँ पे एक लिख लो, ये ठीक है, जो भी है इनको फाइनल में हल कर लो आप लोग। कितना आएगा, कितना आएगा भाई? व्हाट्सएप पे रिप्लाई मिलेगा, थोड़ा टाइम लगेगा, थोड़ा समय लगेगा आशीष उपाध्याय जी, थोड़ा सा वक्त लगेगा, चूँकि बहुत से बच्चे होते हैं तो कभी-कभी वक्त कुछ ज़्यादा लग जाता है। चलो मैं इसको हल ही कर देता हूँ जब आप लोग चाह रहे हो तो। चलो ठीक है, इसका मल्टीपल करोगे पाँच, भाई पाँच ही कम पाँच, ये दो चौका आठ, आठ पाँच तेरह, कितना हो जाएगा? तेरह हो जाएगा, थर्टीन बटा दो हो जाएगा। हाँ पाँच एक कम पाँच और ये दो चौका आठ, आठ पाँच तेरह, तेरह बटा दो बराबर। इसको हल करोगे, अगर आप हल करना चाहो तो हल कर लो, भिन्न वाला जो है एक में कर लो या फिर पूरा एक में कर लो, फाइनल में एलसीएम दो आ जाएगा, तो ये दो एन हो जाएगा बच्चा प्लस, याद रखना तीन की घातें हैं सभी, मत भूलना कि तीन की पावर है। ये क्या हो जाएगा भाई, पूरा यहाँ पे वन है, ये वन है, भिन्न हल करना जिनको आता है, पूरा का एलसीएम लोगे दो आएगा, दो से भाग करोगे ये दो एन धन दो और धन एक बटा दो। अब घातों की कंपेयर कर लो आप लोग, चूंकि आधार बराबर है, घातों की तुलना कर लो। तो मैं इधर मिटा दे रहा हूँ ऑप्शन, ऑप्शन से कोई मतलब नहीं, चूंकि मैं आपको हल करके दिखा रहा हूँ सोल्यूशन कैसे करना है। तो घातों की कंपेयर करोगे तो एक दूसरे की बराबर आ जाएंगी, हाँ बराबर करके आप मान निकाल लोगे तो पाँच आ जाएगा, एन का मान कितना आ जाएगा बाबू, फाइव आ जाएगा। यानी कंपेयर का मतलब आप तेरह बटा दो बराबर दो एन धन, ये जुड़ जाएगा तीन हो जाएगा बटा दो, तेरह दूना छब्बीस, ये हो जाएगा दो इंटू दो एन धन तीन। हाँ कर लो, अगर कुछ भी गड़बड़ लगे तो बता देना मुझे। फिर ये छब्बीस और ये गुणा करोगे तो दो दूना चार एन और धन छः, कर लो चार एन धन छः, तो भाई साहब ये छब्बीस माइनस छः बराबर फोर एन, तो बीस बराबर फोर एन, एन का वैल्यू निकालोगे बाबू, इधर आएगा कट जाएगा, तो पाँच बराबर एन, यानी एन का वैल्यू कितना आएगा, फाइव आएगा। है ना कितना आसान, मैंने एक्सप्लेन कर दिया, थोड़ा लंबा हो गया इस वजह से, लेकिन कितना सिंपल है, आप कर लेंगे ना। किसी के मन में कोई डाउट हो तो बता दो। धीरज जी काहे को परेशान हो यार। चैनल नंबर तीन पे आपकी क्लास सुबह आठ बजे होती है बाबू, और आपकी क्लास PVRstudy इलाहाबाद मुख्य चैनल पे भी होती है, ठीक है, दोनों जगह आपकी क्लासें चलती हैं। तो फिर समझ गए ना आप लोग, बातें समझ गए ना? चलो ठीक है, तो फिर चलें आज की क्लास यहीं पे एंड करते हैं। वैसे जो भी क्वेश्चन आपने लिया था सारे क्वेश्चन हो चुके हैं, तो आप सभी को कोटि कोटि प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद। आज आपने देखा कि हम आधे घंटे में आपको आठ दस क्वेश्चन करवा दिए, जो भी आपने समझा होगा। अगर कोई डाउट है तो आप बता दीजिए, जो बच्चे नहीं देखे वीडियो को पीछे करके देख लें। जितने भी क्वेश्चन हुए हैं इनसे रिलेटेड आप खुद से करोगे, खुद से ट्राई करो, दस आठ दस क्या और बन जाएंगे, बहुत सारे सवाल हो जाएंगे। फिर एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। ये class PVRstudy channel number दो पर रात आठ बजे से होती है, यूट्यूब पे फ्री लाइव होती है। बाकी आप इसे आ, देख सकते हैं PVRstudy के ऐप में, अच्छी तरह से प्रीमियम कोर्स ले सकते हैं, ठीक है, प्रीमियम भी आप ले सकते हैं ऐप में।